नमस्कार दोस्तों, Mayanagri में आपका स्वागत है। हाजिर हूं मैं एक latestnews के साथ। तो दोस्तों वीडियो को पूरा देखें और अगर आपने अब तक हमारा चैनल सब्सक्राइब नहीं किया है तो सब्सक्राइब करें, लाइक करें और शेयर करें। Shahrukh Khan और नयनतारा की फिल्म जवान का ट्रेलर जल्द रिलीज होने वाला है, लेकिन रिलीज से पहले नयनतारा की तस्वीर सोशल मीडिया पर वायरल हो रही है। कहा जा रहा है कि यह उनका पहला लुक है। Shahrukh Khan की जवान के ट्रेलर का फैंस बेसब्री से इंतजार कर रहे हैं। ट्रेलर को टॉम क्रूज की फिल्म मिशन इम्पॉसिबल: डेड रेकनिंग के साथ थिएटर में दिखाया जाएगा। इसी बीच इस फिल्म से जुड़ी एक शॉकिंग खबर सामने आ रही है, जहां ट्रेलर लॉन्च की उल्टी गिनती शुरू हो गई है, वहीं अब नयनतारा की एक तस्वीर वायरल हो रही है। कहा जा रहा है कि यह जवान से उनका पहला लुक है। एटली द्वारा निर्देशित इस फिल्म में नयनतारा मुख्य भूमिका निभाती नजर आएंगी। नयनतारा के फैन अकाउंट पर यह तस्वीर पोस्ट की गई है, जिसमें वो बॉल रूम में बैठी नजर आ रही हैं। तस्वीर में वो पिंक कलर का प्ले सूट पहनी नजर आ रही हैं। हालांकि यह फोटो असली है या फोटोशॉप्ड, इसकी पुष्टि अभी तक नहीं हो पाई है। जवान नयनतारा की बॉलीवुड में पहली फिल्म है। खबरों के मुताबिक नयनतारा फिल्म में Shahrukh Khan के अपोजिट नजर आएंगी। शाहरुख नयनतारा के अलावा जवान में vijay sethupati और Sanya Malhotra भी अहम भूमिकाओं में हैं। यह भी खबर आई थी कि फिल्म में Deepika Padukone एक कैमियो रोल करती नजर आएंगी। कथित तौर पर एक्ट्रेस फिल्म में शाहरुख की पत्नी का किरदार निभा रही हैं और उन्हें शूटिंग के लिए चेन्नई में भी देखा गया था। फिल्म का ट्रेलर अगले हफ्ते रिलीज होने वाला है, लेकिन कुछ रिपोर्ट्स में दावा किया जा रहा है कि इससे पहले फिल्म का एक टीजर आ सकता है। बॉलीवुड हंगामा की रिपोर्ट के मुताबिक जवान का टीजर 7 जुलाई या 15 जुलाई को लॉन्च हो सकता है और यह अब तक का सबसे बड़ा डिजिटल लॉन्च होगा। एक सूत्र ने पोर्टल को बताया कि शाहरुख की फिल्म जवान के टीजर को भव्य तरीके से लॉन्च किया जाएगा। यह अब तक का सबसे बड़ा डिजिटल लॉन्च होगा और टीजर सभी के होश उड़ा देगा। Shahrukh Khan ऐसे अवतार में इससे पहले कभी नजर नहीं आए हैं। निर्माता चेन्नई में जवान के टीजर को लॉन्च करने के लिए एक स्पेशल गेस्ट की तलाश कर रहे हैं। गेस्ट के फाइनल हो जाने के बाद टीजर की डेट भी फाइनल हो जाएगी। इसी के साथ बता दें कि जवान 7 सितंबर 2023 को सिनेमा घरों में रिलीज होगी। तो दोस्तों कैसी लगी ये लेटेस्ट जानकारी हमें कमेंट कर जरूर बताएं। फिर हाजिर रहूंगा एक लेटेस्ट जानकारी के साथ। बने रहिए Mayanagri के साथ। नमस्कार।